हर हर महादेव, जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? भगवान भोलेनाथ की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पे बनी रहे। जैसा कि सभी को पता है, पावन नवरात्रि का समय चल रहा है, तो एक लोटा जल से आपको ये विशेष उपाय नवरात्रि के दौरान कर लेना है। देखिए, अभी का जो समय चल रहा है, जब भी नवरात्रि आती है और नवरात्रि से लेकर दीपावली के बीच का जो समय होता है, इस समय रोग बीमारियां इतनी ज़्यादा फैलती हैं कि इतनी ज़्यादा संख्या में रोग बीमारियां फैलती है कि घर घर प्रत्येक व्यक्ति के यहाँ पर कोई ना कोई बीमार अवश्य रहता है। सभी बीमारियों से निजात पाने के लिए पूज्य गुरुदेव ने एक ऐसा विशेष उपाय बताया है जो आपको रात्रि सोने से पहले मात्र एक लोटा जल से करना है। ध्यान से सुनना, कैसे करना है, किस तरीके से करना है, एक एक बात मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाली हूँ। ध्यान से वीडियो को सुनना है, गलती नहीं करनी है और सभी माताओं बहनों को ये उपाय अवश्य से कर लेना है। देखिए, वीडियो देखने के बाद इस उपाय को ना करने की गलती मत करना, क्योंकि आप सभी को पता है इस समय वायरल बहुत ज़्यादा चल रहा है और रोग बीमारी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। तो आपके घर में सभी स्वस्थ रहे, खुश रहें, मस्त रहें, रोग बीमारी ना आए, इसके लिए मात्र छोटा सा काम आपको करना है। देखिए, नवरात्रि का पांचवा दिन है और गुरुजी कहती है जब भी नवरात्रि में पांचवा दिन आए तो आपको रात्रि को सोने से पहले एक काम करना है। आपको चाहे स्टील का, तांबे का या फिर कोई भी धातु का आपके घर में बर्तन हो, लोटा हो, उस लोटे को जल से आपको शुद्ध भर लेना है। यानी उस बर्तन को साफ सुथरा करके उसमें शुद्ध जल भर लेना है और फिर आपको उस जल के पात्र को अपने घर के रसोई घर में भर करके रख देना है। ध्यान रहे, एक लोटा जल लेना है, शुद्ध जल भरना है और उस जल को भरने के बाद उस पात्र को अपने रसोई घर में रख देना है। और दूसरे दिन नवरात्रि का छठा दिन जो होगा, उस दिन आपको सुबह सुबह जगते ही घर में जब तक झाड़ू ना लगे उससे पहले ही उस लोटा जल को माता रानी का नाम लेकर और भगवान भोलेनाथ का नाम लेकर अपने आसपास जो भी नीम का वृक्ष हो उस वृक्ष की जड़ में उस जल को समर्पित कर देना है। देखिए, मात्र एक लोटा जल समर्पित करने से रोग बीमारी घर में नहीं आते हैं। बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, कोई भी बीमारी का शिकार नहीं बनेगा। आपका घर स्वस्थ रहेगा, दुरुस्त रहेगा और मस्त रहेगा। इतना छोटा सा काम अपने परिवार की खुशहाली के लिए आप लोग तो कर ही सकते हैं। तो इस काम को करने में बिल्कुल देरी नहीं करनी है और सोने से पहले आप सभी को ये काम अवश्य कर लेना है और इस वीडियो को अन्य अपने फैमिली सर्कल में शेयर अवश्य कर दें, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर दें ताकि वो भी इस उपाय का लाभ प्राप्त कर सकें। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें और गुरु जी से जुड़े हुए जो भी उपाय होते हैं सिर्फ वही उपाय मैं आप सभी के लिए इस चैनल के माध्यम से लेकर आती हूँ। तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हरिओम लिखकर अवश्य जाएं ताकि आपके ऊपर भगवान भोलेनाथ की कृपा सदैव बनी रहे। आप सभी का वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। भगवान भोलेनाथ और माता रानी की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पे सर्वदा बनी रहे, इसी कामना के साथ मैं विदा लेती हूँ और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय।